हेलो ट्रेडर्स, आप सभी का स्वागत है vivek mishra trading में। मैं आज आपके लिए एक खबर लेके आया हूँ जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है sharemarket और शेयर स्टॉक में जो invest करते हैं उनके लिए, क्योंकि देखिए ये जो Tata Group और Shapoorji Pallonji का जो मतलब ग्रुप था वो अब एग्जिट कर चुका है। दोनों लोग सेपरेट हो चुके हैं। उन्होंने अपनी सत्तर साल की जो रिलेशनशिप थी वो जो टू इंडिया के सबसे oldest और बिगेस्ट बिजनेस ग्रुप थे वो अब सेपरेट हो गए हैं। एसजी ग्रुप का जो माइनॉरिटी शेयर होल्डर था टाटा सन के अंदर, वो जो होल्ड करते थे Tata Group कंपनी में, वो अट्ठारह पॉइंट सैंतीस परसेंट स्टैक था। ठीक है, उन्होंने बताया अपने स्टेटमेंट में कि ये जो सेपरेशन है वो बहुत ज़रूरी है, नेसेसरी है, क्योंकि वो उनके काम पे असर डाल रहा है। वो अपनी बेस्ट मतलब एलिगेशन जो थी उनकी साइड की लाइवलीहुड एंड the economic की, वो अच्छी तरीके से लोगों को प्रोवाइड नहीं कर पा पर, कर पा रहे हैं। तो इसलिए उन्होंने कहा कि हमको जो टाटा सन एसपी और टाटा का रिलेशनशिप है वो अब ख़त्म करना पड़ेगा सत्तर साल के बाद, और म्यूचुअल ट्रस्ट जो था good faith और friendship का वो अब अलग होना पड़ेगा, ताकि हम लोग अपना जो अच्छी तरीके से सेपरेशन के बाद हम अच्छे से अपना जो बेस्ट सर्व कर पाएँ ऑल स्टैक्स होल्डर ग्रुप में। तो ऐसा कहना था SP Group का। तो देखिए जो कि अब इन्होंने अगर सत्तर साल की जो इनका स्ट्राइक था जो कि काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली था, तो टाटा सन ने और ये मतलब अभी कोर्ट ने सस्टेन कर दिया है कि जो SP Group का प्लेजिंग था और ट्रांसफ़र का स्टैक था टाटा सन में, उन्होंने बोला कि 18 अक्टूबर तक जब तक हियरिंग फाइनली आर्गुमेंट नहीं आ जाते तब तक इस पे होल्ड रहेगा। बट देखिए इसका क्या होगा, how much does SP Group own in Tata Sons and what its value. अब देखिए जान लेते हैं कि क्या SP Group में कितना वो होल्ड करता है, कितना ऑन करता है Tata Sons में और उसकी वैल्यू क्या है। तो देखिए मैंने आपको पहले भी बताया कि अट्ठारह पॉइंट थर्टी सेवन परसेंट स्टैक जो है वो Tata Sons में होल्ड करता है Tata Group की कंपनी में, और टाटा मार्केट की जो कैपिटलाइजेशन की सेवनटीन्थ लिस्ट है इनिशियली, वो उसकी जो Tata Group का अमाउंट है वो बारह लाख बारह लाख नाइन पॉइंट सिक्स लाख करोड़ रुपए की वैल्यूएशन है जो SP Group होल्ड करता है, लिस्टेड है इनिशियली Tata Group कंपनी में। और जो इसका अराउंड है वो one point four eight लाख करोड़ है। और इन्होंने जो बताया कि सिंस जब से टाटा सन ने उनके शेयर होल्ड किए हैं इसलिए Tata Group में SP group would have stake valuation the same of. अब जो उनकी वैल्यू थी वो भी काफ़ी अच्छी सेम हो गई है, क्योंकि इतने टाइम्स का रिलेशनशिप था और इतने टाइम से ये लोग वर्क कर रहे थे, बट अब इन्होंने डिसाइड कर लिया कि अब ये सेपरेट हो जाएंगे और इस पे बात बन गई है। और अब ये लोग एक दूसरे से मतलब अलग होके वो जो SP Group का स्टैक का होल्डर है उन्होंने बताया कि अब क्या होगा। अब देखिए अब क्या होगा कि who can buy the SP group stake. देखिए उन्होंने बताया कि SP Group का जो स्टैक था सेपरेशन के बाद Tata Group में ही जाना चाहिए, ये नेसेसरी है। Tata Group ने उन्होंने पहले ही विल, अपनी बात रख दी थी कि अगर वो लोग पहले से ही बोल रहे हैं कि अगर इन्होंने एग्जिट कर दिया है तो जो इनके स्टैक की वैल्यू है वो हम लोग बाई कर लेंगे इन Tata Sons, ठीक है। और ये रिलायबल है क्योंकि टाटा सन आर्टिकल जो है, आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन में स्टेट दिया था कि शेयर होल्डर जो कोई भी शेयर होल्डर है अगर वो Tata Sons के अंदर अपनी वैल्यू जो है बेचना चाहता है, सेल करना चाहता है, पहले सबसे पहले जो उसको ऑफर है वो Tata Sons को ही करना पड़ेगा। अगर टाटा सन ने फिर डिसाइड कर लिया है कि, और फिर वो टाटा सन पे डिपेंड करता है कि वो अपनी जो मार्केट वैल्यू है वो शेयर होल्डर्स में लगाना चाहता है या अपने में सेव करना चाहता है, ठीक है। तो मार्केट वैल्यू ऑफर करना चाहता है या ऑफर इट्स शेयर होल्डर्स, अगर वो शेयर होल्डर को देना चाहता है तो शेयर होल्डर को भी दे सकता है। तो इसका जो इम्पैक्ट है वो आपको हल्का फुल्का पड़ेगा NEWS की वजह से। और बाकी जो चीज़ें हैं कि मैं भी आपको अभी कुछ क्लियर नहीं बता सकता, क्योंकि देखिए अभी इन्होंने ये डिसाइड किया है आज अगर इसका शेयर जो प्राइस है वो अब भी हो सकता है, डाउन भी हो सकता है, क्योंकि अभी इसका क्लियर नहीं है, क्योंकि 28 अक्टूबर तक इस पे रोक लगा दी गई है कि इसका जो Tata Sons ही डिसाइड कर सकते हैं कि जो इनकी स्टॉक की वैल्यू थी वो उन्होंने शेयर होल्डर्स को प्रोवाइड करना है, ऑफर करना है या मार्केट वैल्यू में फेयरली इंस्टॉल कर देना है। तो thanks guys for watching my video. अगर आपका कोई सुझाव हो तो कमेंट में ज़रूर मेंशन करिएगा।